दोस्तों अभी अभी एक घंटे पहले काफी बड़ी announcement आ चुकी है। कंपनी ने अनाउंस कर दिया है stock bonus one is to one के रेशियो से, साथ ही साथ में बीस रुपए का dividend अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले आइए बात कर लेते हैं स्टॉक की कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो आज जैसे ही यहाँ पे stock bonus और dividend की न्यूज़ आई है, स्टॉक के अंदर हमें टू परसेंट के आसपास की रैली देखने को मिल गई, एक छोटी सी रैली। स्टॉक का current price five thousand three hundred and sixty three rupees के ऊपर में चल रहा है। बात करें कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन की तो सिक्सटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड करोड़ के आसपास की कंपनी की मार्केट कैप है। इस स्टॉक के पीई रेशियो की बात करें तो सिक्सटी टू पॉइंट वन का है, हालांकि थोड़ा सा ज़्यादा है, थर्टी के आसपास होता तो अच्छा माना जाता, बट थोड़ी सी कंपनी आपको यहाँ पे ओवर वैल्यूड देखने को मिल जाती है। बुक वैल्यू स्टॉक की सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेंटी टू rupees की है एंड कंपनी का जो dividend यील्ड है वो सिर्फ जीरो पॉइंट जीरो फोर परसेंट का है। बात करें कंपनी के रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की तो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव परसेंट का है एंड वहीं आर ओ ई यानी कि रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पे सेवनटीन पॉइंट सिक्स परसेंट का है। तो आर ओ सी और आर ओ ई यहाँ पे हमें एवरेज देखने को मिल जाता है, जिसका मतलब ये है कि कंपनी यहाँ पे डिसेंट ग्रोथ दिखा रही है। फेस वैल्यू स्टॉक की टेन रुपीज़ की है एंड जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो सिर्फ जीरो पॉइंट जीरो थ्री का है, जो कि आप कह सकते हो ऑलमोस्ट जो कंपनी है वो यहाँ पे डेट फ्री है। अब आइए बात कर लेते हैं फटाफट कंपनी के फाइनेंशियल्स की, उसके बाद बात करेंगे dividend announcement और stock bonus announcement की। तो कंपनी ने यहाँ पे सेल्स की बात करते हैं तो 2021 के अंदर में जो कंपनी की सेल्स थी वो 665 करोड़ की थी एंड वहीं 2022 के अंदर में बढ़ करके 751 करोड़ पे आ गई थी। तो कंपनी की सेल्स के अंदर में लास्ट वन ईयर के अंदर में हमें एक डिसेंट ग्रोथ देखने को मिल जाता है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो जहां पे 2021 के अंदर में 333 करोड़ का था, वहीं 2022 के अंदर में घट करके 312 करोड़ पे आ चुका है। तो लास्ट वन ईयर को कंपेयर करें तो यहाँ पे जो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो हमें डिक्रीज होता हुआ देखने को मिला है। रीजन ये है कि कंपनी के जो एक्सपेंसेस हैं वो यहाँ पे इंक्रीज हो चुके हैं। बात करें अब कंपनी के नेट प्रॉफिट की तो जहाँ पे 2021 के अंदर में 287 करोड़ के कंपनी के नेट प्रॉफिट था एंड वहीं 2022 के अंदर में बढ़ करके 310 करोड़ पे आ चुका है। तो कंपनी के नेट प्रॉफिट में हमें इंक्रीज इसलिए देखने को मिला है because company की जो अदर इनकम है वो थोड़ी सी हमें बढ़ती हुई देखने को मिली है। साथ ही साथ में कंपनी ने 2022 के अंदर में जो टैक्स है वो एज कंपेयर टू 2021 कम पे किया है। तो ऑल ओवर फाइनेंशियल्स हमें एवरेज देखने को मिल जाते हैं। चलिए आइए अब बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है इंडिया मार्ट इंटरमैश लिमिटेड। कंपनी का जो एनएसई कोड है वो है I N D I A M A R T. वहीं अगर हम बात करें कंपनी के ऑफिशियल announcement की तो कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस किया वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ bonus मिलेगा, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका जो एक स्टॉक है वो दो स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। साथ ही साथ में कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस कर दिया टू हंड्रेड परसेंट का अपनी फेस वैल्यू टेन रुपीज का, जो कि ट्वेंटी रुपीज पर स्टॉक के हिसाब से dividend बन जाता है। मतलब हर एक स्टॉक के ऊपर में आपको बीस रुपए का dividend यहाँ पे मिलने वाला है। साथ ही साथ में कंपनी ने जो stock bonus है उसको देने की रिकॉर्ड डेट अनाउंस कर दी है ट्वेल्थ ऑफ जून की। हालांकि dividend की रिकॉर्ड डेट अभी तक कंपनी ने अनाउंस नहीं करी है, बट अगर आपको इस स्टॉक को परचेज करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके stock bonus का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक सॉरी रिकॉर्ड डेट जो कि ट्वेल्थ ऑफ जून की होने वाली है उससे दो दिन पहले पहले यानी कि टेंथ ऑफ जून से पहले पहले परचेस करना होगा, ताकि ये जो dividend है उसका बेनिफिट यहाँ पे आप लोगों को मिल पाए। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.